Kejriwal जी Gujarat के पाँच छः कार्यकर्ता को बात करके उसके नाम भी नहीं जानते हो और यहाँ तो नरेंद्र भाई Modi, अमित भाई शाह जी वो हजारों कार्यकर्ता को नाम लेके बुलाते हैं।
हम्म।
उन लोगों का स्वभाव बोल के फिर जाना है, है और है।
हम्म।
हजारों कार्यकर्ता को वचन देके उन लोगों ने उसके साथ धोखा किया है।
हम्म।
डबल फिगर में भी नहीं जा सकती है,
अच्छा, मतलब दस का आंकड़ा भी नहीं छू पाएगी।
दस का आंकड़ा भी नहीं छू पाएगी।
अच्छा,
डिपॉजिट भी बचा ले तो बहुत बढ़िया है।
नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर और हमारे साथ मौजूद हैं Rajbha Jhala, जो राजकोट से आते हैं। सौराष्ट्र की जो राजधानी माना जाता है, पूरे सौराष्ट्र पर उसका, अ, वहाँ पर, अ, जो माहौल वहाँ से बनता है सौ, अ, राजकोट से, वो पूरे सौराष्ट्र पर आता है। सर, आज आपने, अ, aam aadmi पार्टी छोड़ के bhartiya janta party में आप शामिल हुए, ऐसा क्यों फैसला किया आपने?
मैं ढाई साल से aam aadmi पार्टी में था, उसके पहले सत्रह साल bhartiya janta party में मैंने काम किया है।
हम्म।
तो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है,
हम्म।
सामाजिक संगठन, राजकीय संगठन, वो मानवीय अभिगम को केंद्र में रख के चलना चाहिए।
हम्म। हम्म।
इस तरह से आ-, bhartiya janta party चल रही है, वो मैंने अनुभूति की है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद मैंने aam aadmi पार्टी ज्वाइन की, तो aam aadmi पार्टी आज कॉरपोरेट स्टाइल से चल रही है, जो संगठन जैसा कुछ है ही नहीं,
हम्म। अच्छा, मतलब जिस कॉरपोरेट की बात वो BJP पर करते हैं कि ये कॉरपोरेट चला रहे हैं।
वही, वही, वही चल रही है।
अच्छा।
आज की तारीख में अगर मैं राजकोट में हूँ, राजकोट में Kejriwal जी का कार्यक्रम तय करना है तो वो संदीप पाठक जी के टीम से जो लोग आए हैं, एलपोक, एपोक, जेटपोक, वो लोग तय करते और बोल देते कि यहाँ है और आपको आ जाना, आप, आप, आप कार्यकर्ता को बोल देना वो आ जाए।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
ये कार्यक्रम कहाँ करना है, कार्यक्रम का स्वरूप, वो एक भी बात में यहाँ के कुछ कार्यकर्ता को विश्वास में लिया नहीं जाता।
अच्छा,
तो पूरी कॉरपोरेट स्टाइल से चल रही है aam aadmi पार्टी।
हम्म। आप ये बताइए, बड़ा दुख होता होगा कि जिस पार्टी को आपने यहाँ पर, जब उसका कुछ भी यहाँ पर नहीं था उस समय आपने यहाँ पर उसको बड़ा किया और आज आपको नज़रअंदाज किया जा रहा है, ऐसा क्यों किया जा रहा है?
हम्म। वो तो क्या बोले, उसके और हमारे नसीब, इसमें क्या, ये तो होता रहता है जीवन में, सब तो हम इच्छा, हमारी इच्छा मुजब नहीं होता है, तो ईश्वर की इच्छा समझ के हम चलते हैं।
हम्म। हम्म।
वो उसका नसीब, वो उस वहाँ तक मेरी लेन देन थी, तहाँ तक मैंने मुझे काम किया, तो उसमें से भी कुछ मुझे अनुभव तो मिले। और एक अनुभव ये मिला, वहाँ काम किया तो मेरी पुरानी पार्टी है उसकी कीमत हुई मुझ पे,
हम्म। हम्म। अच्छा, आपको bhartiya janta party की कीमत पता चली।
पार्टी की कीमत, कीमत पता चली कि यहाँ वहाँ तो Kejriwal जी है, वो कार्यकर्ता को पहचानते भी नहीं है।
हम्म। हम्म।
Kejriwal जी Gujarat के पाँच छः कार्यकर्ता को बात करके उसके नाम भी नहीं जानते हो, और यहाँ तो नरेंद्र भाई Modi, अमित भाई शाह जी वो हजारों कार्यकर्ता को नाम लेके बुलाते हैं, वहाँ, वहाँ ऐसा है ही नहीं।
हम्म। हम्म। अब आप ये बताइए, जैसे अरविंद Kejriwal ये वादा कर रहे हैं कि Gujarat, Gujarat की जनता का लाडला हूं मैं और यहाँ की जनता उन्हें बहुत प्यार कर रही है, आपको क्या लगता है अंदर की बात?
उसे लगता है, हमें तो नहीं लगता है, क्योंकि कैसे है, आज, आज मैं जाऊं अदर स्टेट में जाऊं, ठीक है, वो, वो जो लोग कर रहे हैं वो एकदम दम्भ है, ये हाइप बढ़ा रहे हैं अपनी, अपनी जो हम, हम Gujarati में जो बोलते हैं, खुद का महत्व बढ़ा रहे हैं और उस, उसकी उसने सिस्टम बनाई रखी है।
अच्छा। हम्म। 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 हम्म।
एक नाराज़गी मेरी ये भी है, मैं दंभ नहीं कर सकता हूँ, जैसा हूँ जैसे आप मुझे स्वीकारो तो अच्छा है, आप नहीं स्वीकारो तो मैं दूसरों को नहीं बोलता हूँ कि ये मुझे पूरी दुनिया मुझे स्वीकार रही है, जो है वो बोलना चाहिए, लेकिन वो लोग नहीं बोलते।
हम्म। हम्म। जैसे आप ये बताइए मुझे, ये, अ, आप तो आम आदमी पार्टी के नेता रह चुके हैं, आप BJP में आ चुके हैं। जैसे वो फ्री के वादे कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हमने पंजाब को बदल दिया, दिल्ली को बदल दिया, ऐसे ही हम Gujarat को बदल देंगे। क्या लगता है आपको असलियत क्या है दिल्ली और Gujarat की, वो प-, पंजाब की?
वो सब कह रहे हैं तो वहाँ कुछ होगा, लेकिन मुझे अब डाउट ये हो रहा है, कोई भी व्यक्ति है ना, उसका स्वभाव वो हर एक स्थिति में एक रहता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मेरे जीवन में मैंने तय किया स्वाभिमान से जीने का, मैं स्वाभिमान के भोग पे कुछ भी नहीं स्वीकारता।
हम्म। हम्म।
कहीं भी हूँ, भाजपा में हूँ, अन्य संगठन में हूँ, मेरा बिजनेस तो उसमें स्वाभिमान की बात आती है तो मैं स्वाभिमान के साथ समझौता नहीं करता हूँ, तो वो मेरा स्वभाव बन गया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये लोग बोलते हैं ईमानदारी की बात, तो ये कट्टर ईमानदार, वो कट्टर क्यों बोलना पड़ता है?
हम्म। कट्टर ईमानदार।
और एक बात ये है कि जो वो लोग कह रहे हैं, जो वादे के जो पक्के होते हैं, जिसका स्वभाव ही बन जाता है वादा का वादा करना, वो, वो बोले फिर वो लक्ष्मण रेखा बन जाती है, वो बोले फिर बोला, तो हजारों कार्यकर्ता के साथ वो वादे करके फिर, फिर गए तो उसका क्या भरोसा करेंगे?
हम्म। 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 अच्छा।
उसका स्वभाव है ही नहीं जो बोले वो करना, लेकिन किस तरह से कर रहे हैं वो उसको मालूम, और उसके पीछे कुछ उसका एम हो कि यहाँ तक करके फिर हम फिर जाए, लेकिन उसका उन लोगों का स्वभाव बोल के फिर जाना है, है और है।
हम्म। हम्म।
हजारों कार्यकर्ता को वचन दे के उन लोगों ने उसके साथ धोखा किया है।
अभी आप ये बताइए, आप तो कई कार्यकर्ताओं को जानते होंगे आम आदमी पार्टी के जो नाराज भी चल रहे होंगे, लेकिन अभी वही हैं, उनको क्या संदेश देना चाहेंगे आपकी, क्या करें वो अब आने वाले चुनाव में?
वो सब कार्यकर्ता को मैं संदेश देना चाहता हूँ कि जो लोगों ने हम पर भरोसा किया था, जिन जिलों में मैंने संगठन बनाया, जो लोग, ठीक है, आम आदमी पार्टी की भी एक इमेज है और उसको देख के आए थे, साथ में राजभा है तो राजभा का नेतृत्व श्रेष्ठ है और राजभा जो बोलेंगे वो करेंगे, उस विश्वास से के साथ जो लोग मुझे जोड़े उन लोगों को मैं बोलता हूँ कि आपको ऐसा लग रहा है कि आपके साथ विश्वासघात हो रहा है तो आ जाओ, मैं फिर से आपके, आपके लिए लड़ने के लिए, आपकी करियर के लिए मैं लड़ता रहूँगा।
हम्म। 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 हम्म।
आपके इस वजह से ही मैंने पार्टी छोड़ी है।
हम्म।
मुझे ऐसा, मुझे तो असेंबली की टिकट दे रहे थे, सब दे रहे। मुझे अभी बोल रहे कि ये ये दे दूँ Rajbha आपको क्या, मैंने बोला जो कार्यकर्ता मेरे पर विश्वास रख के मुझ पर जिसने भरोसा किया, मैंने उसे कुछ कमिटमेंट किए तो मैं उसके, और आपने कमिटमेंट किए तो मैंने किए, तो मैं कमिटमेंट से फिर नहीं जाता हूँ, मेरा स्वभाव नहीं है, मैं मर जाता हूँ लेकिन ये नहीं कर सकता, आप नहीं करो तो मैं उसको, आ, मैं आ, इस पार्टी में नहीं रह सकता हूँ।
सर नाम क्या है आपका?
मेरा अक्षय भाई धाड़वी नाम है।
आप ये बताइए, आज आप आम आदमी पार्टी को छोड़ के bhartiya janta party में शामिल हुए, ऐसा फैसला क्यों किया आपने?
देखो 2000 मैं इससे bhartiya janta party में भी शामिल हुआ, बहुत खुशी की बात है, आज बहुत अच्छा दिन है।
हम्म,
जब मैं 2019 में aam aadmi पार्टी में ज्वाइन हुआ था तब कोई भी पार्टी में नहीं था, राजनीति में था ही नहीं मैं।
हम्म, अच्छा।
मैंने देखा कि मतलब केजरीवाल साहब जी जो बात कर रहे हैं कि ऐसे मतलब शिक्षक की शिक्षित मतलब पार्टी है aam aadmi पार्टी, अच्छे आम आदमी आम आदमी आम लोग की पार्टी है, वो सब बात कर रहे हैं तो हमको ऐसा लगा कि चलो भाई हम हम भी राजनीति में जाते हैं, छोटे लोग हैं, ठीक है।
हम्म,
फिर वहाँ जाने के बाद मतलब हमने दो तीन साल काम किया, मतलब पार्टी में जब कोई था नहीं तब से हम लोग कार्यालय ओपन किया, वो सब मतलब हम लोग अपना पैसे से मतलब धीरे धीरे काम कर रहे थे कि अपनी पार्टी है चलो ऐसे काम कर रहे थे।
हम्म, हम्म, हम्म,
फिर अभी अचानक दो तीन महीने पहले मैं जब महामंत्री पोस्ट में था जिला की, तो अचानक वहाँ पर जैसे Rajbha साहब ने अंदर बताया कि मतलब संदीप पाठक जी की एंट्री हो गई।
हम्म, हम्म, हाँ,
संदीप पाठक जी की एंट्री होने के बाद सब डिजोल्व कर दिया गया।
अच्छा,
डीजल होने के बाद मतलब ऐसा कुछ चला कि जो कार्यकर्ता मतलब कहाँ से सब लोग मतलब हेलीकॉप्टर की तरह आ गए हैं, जो काम नहीं कर रहे थे उन उन लोग को मतलब पूरा होदे के साथ मतलब बिठाई दिया गया।
अच्छा, अच्छा,
और जो रेस्ट में चल रहे थे वो सब लोग को मतलब फुल फ्लो भी वो चालू हो गए।
हम्म,
और जैसे अभी टिकट में लिमड़ी की बात कर रहा हूँ, जो मतलब कल शाम को आठ बजे ज्वाइन होता है सुरेंद्र नगर में लिमड़ी में, और उसको दस बजे टिकट दिया जाता है सर्वे में।
अच्छा, सुरेंद्र नगर, हाँ,
और वो हमको अभी तक ये बता रहे थे कि जैसे मतलब सर्वे होने के बाद जो नाम आता है उनको ही हम टिकट देते हैं।
अच्छा, हम्म,
तो भाई
वो तो वो तो ये वादा करते हैं अरविंद केजरीवाल कि मैं हर प्रत्याशी का ट्रैक रिकॉर्ड देखता हूँ, उसका पूरा चेक करता हूँ, तभी जब वो ईमानदार निकलता तभी उसको टिकट देता हूँ।
नहीं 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 नहीं, तो मैं आपके माध्यम से ये पूछना चाहता हूँ aam aadmi पार्टी वालों को कि भाई आठ बजे रात को दस बजे मयूर साकरिया जी ज्वाइंट होते हैं लिमड़ी से, और उसको सुबह दस बजे उसको टिकट दे दिया जाता है।
हम्म, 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 हम्म,
तो भाई बारह घंटे में ऐसा कौन सा सर्वे हुआ कि उसको टिकट दे दिया गया?
हम्म, हम्म,
तो भाई जो गुलाब सिंह जी बोल रहे थे 2019-20 की बात कर रहा हूँ कि जो आदमी पसीना बहाएगा उसको टिकट मिलेगा।
हम्म, हम्म, हम्म,
दूसरी उसकी जो संदीप पाठक साहब जी की जो टीम आई थी वो बोल रहे थे कि मतलब ये जो ज्वाइनिंग ज़्यादा करवाएगा, फिर ये जो सर्वे का कार्ड जो ज़्यादा देगा, जो ज़्यादा देगा उसका मतलब नाम चलेगा।
हम्म, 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 हम्म,
तो वो सब जो हवा में बातें कर रहे थे वो सब कहाँ गया?
हम्म। अच्छा, जैसे अरविंद केजरीवाल जी ये कह रहे हैं कि बहुमत से हम आ रहे हैं यहाँ सरकार में, आप तो उनके खुद इतने बड़े नेता रहे हैं, आप क्या कहेंगे, सच्चाई क्या है?
हाँ।
सच्चाई एक्चुअली है वो वो कि मतलब जो आम आदमी पार्टी बातें कर रही है ऐसा कुछ है नहीं।
अच्छा,
जो बोल रहे हैं कि मतलब एक एक सौ आठ मतलब आएगी सीट, वैसा कुछ हो नहीं, डबल फिगर में भी नहीं जा सकती है,
फिर हम्म हम्म अच्छा, मतलब दस का आंकड़ा भी नहीं छू पाएगी।
दस का आंकड़ा भी नहीं छू पाएगी।
अच्छा,
डिपॉजिट भी बचा ले तो बहुत बढ़िया है।
डिपॉजिट भी नहीं बचा सकते।
हाँ, डिपॉजिट भी नहीं बचा पाएगी, क्योंकि कार्यकर्ता जो है उनकी सहानुभूति के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, उनको कोई मिलता नहीं है, उनकी कोई सुनने वाला नहीं है।
हम्म
जब कार्यकर्ता ही कार्यकर्ता की नहीं सुनेगा तो मतलब वो वोट कैसे आएंगे?
हम्म अब ये बताइए, जो वादे कर रहे हैं कि हमें एक बार मौका दे दीजिए, हम फ्री में आपके 300 यूनिट बिजली दे देंगे, महिलाओं के खाते में एक हज़ार रुपये दे देंगे, 10 लाख नौकरी युवाओं को दे देंगे, इसकी सच्चाई क्या है?
नहीं नहीं, देखो पहले तो मैं फ्री जो बात कर रहे हैं, अगर सरकार बनती है, बनने वाली है नहीं, अगर बनती है और भारत एक Gujarat की जो जनता को फ्री मिलने वाला है तो उसका मैं विरोध नहीं करूंगा।
हम्म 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 हम्म
ठीक है, अच्छा है, मतलब उसकी सोच है आम आदमी पार्टी की कि वो फ्री दे सकती है।
हम्म हम्म
मतलब इधर क्या है, तो मैं तो यही बोलूँगा कि मतलब जो केजरीवाल जी अभी बात कर रहे थे कि ऐसा ऐसा है राजनीति, मतलब जो छोटे लोग भी कर सकते हैं, मतलब छोटे लोग हैं नहीं, आप देख सकते हो कि वहाँ पर मतलब सब बड़े बड़े लोग आ गए।
हम्म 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 अच्छा।
ठीक है, रात को सर्वे होता है, सुबह उसको टिकट दिया जाता है।
हम्म हम्म
तो मतलब जो 10-10 साल से 20-20 साल से 10-10 साल से 12-12 साल से जब से आम आदमी पार्टी मतलब Gujarat में आई, तब से बहुत मेरे सीनियर लोग काम कर रहे थे, वो सब लोग अभी नाराज़ है, क्योंकि मतलब उनके जो चहीते लोग थे उनको टिकट मिल गया।
हम्म हम्म अच्छा, अब आप ये बताइए, आप जैसे जो युवा अभी भी जो नाराज चल रहे हैं आम आदमी पार्टी में, उनको क्या कहेंगे आपकी, मतलब क्या करें वो अब?
हाँ हाँ, देखो सभी आपके माध्यम से सभी युवाओं को मैं बोलना चाहता हूँ, मेरे कलीग को भी मैं बोलना चाहता हूँ कि आपकी मतलब आपके साथ विश्वासघात हुआ है जो भी, ठीक है, आइए हम लोग bhartiya janta party के साथ मिलके Gujarat, जो गतिशील Gujarat की बात है उसको और आगे लेके जाते हैं।
हम्म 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 हम्म
जो नरेंद्र भाई Modi साहब और पाटिल सर और भूपेंद्र पटेल साहब जो हमारे मुख्यमंत्री है, वो जो बात कर रहे हैं उसके साथ मिलके bhartiya janta party के साथ मिलके आइए और आके Gujarat को और देश को लेके जाते हैं।
हम्म जी।